गाइज आइफोन लेने का सोच रहे हो तो आज की वीडियो में मैं आपको बेस्ट आइफोन रेकेमेंट करूंगा जो आपको फ्लिपकार्ट की बिग बिलियंज डेसल और आमेजन की ग्रेट इनिन फेस्टिवल सेल में देखने को मिलेगा सबसे पहले बात करते हैं आइफोन 11 की जिसका बजट 30 से 35,000 तक है और एक आइफोन लेना चाहता है और अच्छा क्वानिफिगेशन देखना चाहता है तो आप आइफोन 11 ले सकते हो आइफोन 11 जो है आपको फ्लिपकार्ट की बिलियंज डेसल में देखने को मिलेगा देखो अगर आप 30 से 35,000 तक किसी फोन में अगर पैसा लगाना चाहते हो तो आप आइफोन 11 को एक बार जरूर से दिखना अब बात करते हैं नेक्स्ट आइफोन की देखना है जो बहुत साइब लोग ऐसे भी होते हैं यह आइफोन चाहिए लेकिन कॉम्पैक्स चाहिए तो मैं आ आप आइफोन 12 मेनी को ले सकते हैं क्योंकि यह आपको बजट सेग्मेंट में देखने को मिलेगा इसकी भी प्राइस 30 से 35,000 रेने वाली है तो अगर आप 30 से 35,000 के रेन में एक अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आप आइफोन 12 मेनी को एक बार जरूर से दिख स आप आइफोन 12 को एक बार जरूर से देख सकते हो आइफोन 12 आपको 40 से 45,000 तक देखने को मिल जाएगा इसका लुक डिजाइन भी बहुत अच्छा है और यह एक फ्लैक्शिब स्मार्टफोन भी है यहां पर मैं आपको दादू की 40 से 45,000 तक के रेन में यह आपको Amazon Great Indian Festival सेल में देखने को मिलेगा लास्टाइम आइफोन 12 आपको जो है बिक बिलियोंस डेसल में देखने को मिलेगा लेकिन इस बार आपको जो है यह फोन आपको Amazon की Great Indian Festival सेल में देखने को मिलेगा इसका पोस्टर भी आ चुका है और यह बहुत ही जल्दी जो है इसका जो है ऑफिश आइफोन 13 मिनी को ले सकते हो आपको 40 से 45,000 तक देखने को मिल सकते है और आइफोन 13 इस टाइब का वन अप बेस्ट स्मार्टपोन है अगर आप आप आइफोन 14 लेने का सोच रहे हो तो 80,000 लगाने से इच्छा है कि आप 50,000 या 55,000 आप आप आइफोन 13 को एक बार जरूर स स्टेंबर को प्राइज रिवील होने के बाद इसकी क्या प्राइज आती है उसकी अपडेट मैं आपको चैनल के थूद दे दूँगा तो गाइज इसके लिए आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करेंगे तो बस आज के लिए तने गाव वीडियो चलोगे तो वीडि था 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 थ